हेलो डियर पैरेंट्स, टीचर्स एंड इस्टुएंट्स आप सभी के लिए इंपोर्टेंस इस्ट्रक्षिन मिनिस्ट्र ओओंफेर्स, गवर्मेंट अफ इंडिया की तरफ से जो आ रहे हैं वो है एडवाइजरी है, जूम एप को ध्यान में रखते हुए देखिए सबसे पहले में आपको उताद है जूम एप क्या है यह उनलाइन मीटिंग प्लाटफॉर्म है जहां पर बच्चों को जूम एप के द्वारा बढ़ाय जा रहा है उसके साथ यह वीरियो कॉन्फरेंसिंग के मादिम से बहुत सारी मीटिंग्स भी हो रहे हैं तो कहिना कहीं यह साइवर क्राइम का बहुत बड़ा खत्रा बढ़ता जा रहा है देखिए यहां पर जो एड्वाइजरी दे गई है उसको अगर हम ध्यान से पढ़ें तो क्या लिखा हुआ है देखिए अगर हम बात करें जूम आपकी तो हर कोई डाउनलोड कर लेता है लेकर एक्चुल में इसे चलाना किस तरीके से जिससे क्या आपको समझ्या है ना हो वो नहीं समझ पाते है आपके बहुत सारे इसे इंपोर्टेंट्स चीज़ों होते हैं जो बाहर कहीं लीक हो जाते हैं देखिए यहां पर सेकेंड दे रखा डिसेंट्री वेरिस वर्लिवर्टीज एंड वीकनेस्स हाव बिन रिपोर्टें रिपोर्टें प्लैट्फों जूम इन प्रिजन सेनेरि रोकना तो पॉसिबल नहीं है उसका कारण यह है कि जब इस तरीके की लॉक्डाउन चलता रहेगा तो घर बैठे लोग जो वीडियो कॉनफरेंसिंग करते हैं पढ़ा ही करते हैं वह कहीं रूख जाएगा इसलिए साइकोर्ट सेंटर ने सेक्योरिटी के मामले में कुछ न पासवर्ट करते हैं तो हम अपने जो यूजर से उनको आईटी पासवर्ट देते हैं और वो उससे एनेबल करके क्या होते हैं हमारे मीटिंग में जोइन हो जाते हैं यहां पर दे रखाया अब्जेक्टिव अब सिक्रोटिक कन्फिगूरेशं सेटिंग यूजर आइड पा है पासवर्ट बनाईए इनेबलिंग वेटिंग रूम सो ताट एवरी यूजर कें एंटर वैन होस्ट कंडेक्टिंग मीटिंग हमेशा एक वेटिंग रूम बनाकर रखें वहां पर इनेबल करके रखें जैसे को आता है तो आप उसे देखिए सर्च किजिए कि क्या वह इसको क्यों अपनी तरफ से कोई फोटो या कोई डॉकुमेंट से शेयर कर रहा है नेक्स्ट डिसेबलिंग अलाव रिमूव पार्समेंट टू रिजॉइन और उन पार्समेंट को अगर मालीजिए कि कोई किसी को आपने मीटिंग से बाहर कर दिया वो दुबारा रिजॉइ इस तरीके से यहां पर दिखा रखा है जो परसनल आइडी मिलती है आप कभी भी उस परसनल आइडी मिलती है आप आइडी को बार बार यूजड ना करें थे सब्सक्राइब उना करने के लिए हर बार एक नया पासवाड और यडी जनर्राइड करें परसनल आइड़ यह और हर बार जब भी आपको लोग इन सेकेंड नमबर पर टिक को डिसेबल कर दिया है और यूज परस्टनल मीटिग इड वन स्टार्टिंग एन इस्टेंड मीटिंग देखिए जैसे ही मीटिंग स्टार्ट वसके उस वक्त आपको एक परस्टनल आइड दी जाएगी जैसे कि आप अपने क्लाइंट्स को बेजिंगो एजिली फिरो क्लाइंट्स लेने के बाद आपके मीटिंग में जॉइन हो जाएंगे या स्टुडेंट्स जिनको हम बेजते हैं वो ऑनलाइन हमें अगर पढ़ना चाहते हैं या हमसे कुछ जानगारी लेन चाहते हैं तो वो हमारी मीटिंग में ज पाइगा और हमेशा धान की पासवार्ड जो है वह फौन द्वारा रिक्वारड पासपोर्ट फौन द्वारे आपको भीज़ना है जब जैसे पासपेंट्री होते हैं आप चाहें तो अपने हां से बैठी हो से अनम्यूट कर सकते हैं इन सब चीजों को ठोड़ा सा द्याद निगा अदर्वाइस क्या होता कि कोई क्लास से चल लुए है वे उधर से शोर आता रहता जिसके वाइसे भी ईडि में प्रॉब्लम होती है एक दिते चीजी वह प्राइबिच को आप कर रहा होता है तो इन सब चीजों को थोड़ा सा द्यार ने कहीं है तो और अपको अच्छे से यूज़ कर पाएं हो कि स्कीन शेयरिंग दिर्टाइज और ऑफिसन या पे ऑफ होस्ट आ यह अपने अपने होस्ट कर रहा है वो के उरे फिर एक्षुल आपने उस्सेर करें डिसेबल डेस्टक इस्टोक स्कून सेयर फो यूज़र्स हमेसा बन करके रखे आरॅनौलर चलः ह तो यह कुछ पॉइंट्स हैं देखिए जैसे कि हमारे यहां परागे जूम मीटिंग एप लॉंच लॉक लॉक लाइक देश जैसे यह आप लॉंच करते हैं वह बिल्कुर से मिस तरीके से आता है कि पर्सनल मीटिंग आइडी है हमारा क्लिक फॉर मेनू है क्लिक फॉर होम है हैं जूम ऑपको सांट के साध अपडेटी फीचर जो भी है वह वह सांथके साथ अपडेट होता रहेगा और आपको साथक्राइट कोई भी समस्या नहीं ऐगी क्योंकि यह साथ क्राइम से कहीं बहुत बड़ा अपराद ना करते हैं इसलिए सबचीजों को ध्यान में रखत सब्सक्राइब करने से पहले आप उसमें किस मीटिंग के लिए कर रहे हैं वह सारी टीटियस आप भर दीचे उसमें टाइमिंग भर दीचे जिससे की क्या है कि वह सेम टाइम पर आपका जो है आपके क्लाइंट्स को मैसेज चला जाएगा और यहां पर जो लास्ट है आप अपने जो मैप को बहुत अच्छे से चला सकते हैं और वीडियो कॉंफरेंसिंग के मादम से बिल्कुल बेफिकर होके क्लास असकते हैं अपने मीटिंग कर सकते हैं ठीक है और गार और हो जाएंग को एक कोई दूसरा पर नहीं रहेगा वह सब डेस्कनेक्ट हो जाएंगे तो इस तरीके से आप बड़े ही आसानी के साथ जूम एपको और जितने भी आपके वीडियो कॉन्फरेंसिंग वाले अपस हैं उनको चला सकते हैं बस यह कि आपको उसको चलाने का तरीका पता होना चाहिए और आपको उसको सिक्यूर्डी फीचर पता होने चाहिए तो आप बहुत अच्छे से इस तरीके से जूम एपको चला पाएंगे और साथ ही अपने बच्चों को एजुक्रिशन दे सकते हैं घर बैठी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादम से जैसे कि आप सब को पता है कि कोबिड-19 चल रहा है और इसके द्वारा पता है